इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Pharmtech Alfalfa Capsule Alfalfa, जिसे ल्यूसिन या मेडिकेगो सेटिवा के नाम से भी जाना जाता है, एक पौधा है जिसे सैकड़ों वर्षों से पशुओं के लिए चारे के रूप में उगाया जाता है। अन्य फीड स्रोतों की तुलना में विटामिन, खनिज और प्रोटीन की बेहतर सामग्री के लिए इसे लंबे समय से सराहा गया है। अल्फाल्फा फलियां परिवार का एक हिस्सा है, लेकिन इसे एक जड़ी बूटी भी माना जाता है। इसके संभावित लाभ हैं और यह एक उत्कृष्ट एंटीऑक्सीडेंट है। इसमें कैलोरी भी उतनी ही कम है, इसलिए यह वजन के प्रति जागरूक दिमागों के लिए आदर्श है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, अल्फाल्फा को vitamin C, vitamin K, vitamin A, calcium और आयरन जैसे आवश्यक विटामिन और खनिजों का एक समृद्ध स्रोत माना जाता है, जो समग्र स्वास्थ्य और कल्याण में सहायता कर सकता है। दो, अल्फाल्फा में फ्लेवोनोइड्स और फेनोलिक यौगिकों सहित कई एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जो शरीर को ऑक्सीडेटिव तनाव और मुक्त कणों के कारण होने वाली सेलुलर क्षति से बचाने में मदद करते हैं। तीन, अल्फाल्फा में सूजन रोधी गुण होते हैं, जो गठिया और जोड़ों के दर्द जैसी स्थितियों के कारण होने वाली सूजन और दर्द को कम करने में मदद कर सकते हैं। चार, अल्फाल्फा आहार फाइबर का एक प्राकृतिक स्रोत है, जो पाचन में सुधार और कब्ज को रोकने में मदद कर सकता है। ये सूजन और गैस जैसे पाचन विकारों के लक्षणों को कम करने में भी मदद कर सकता है। पाँच, अल्फाल्फा को शरीर में एलडीएल कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद करने के लिए जाना जाता है, जो हृदय रोग और अन्य स्वास्थ्य जटिलताओं के जोखिम को कम करने में मदद कर सकता है। छह, अल्फाल्फा कैप्सूल में मौजूद विटामिन और खनिज संक्रमण और बीमारियों के जोखिम को कम करके स्वस्थ प्रतिरक्षा प्रणाली का समर्थन करने में मदद कर सकते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।